मकर संक्रांती भारत के उन कुछ त्योहारों में से एक है जो संपूंड भारत में एक साथ मनाया जाते हैं ऐसा क्यों है? पर इससे भी बड़ा प्रश्ण ये है कि मकर संक्रांती में मकर का अर्थ क्या है और संक्रांती किसे कहते हैं? एक और बड़ा प्रश्ण वो है जिसके बारे में अपने कभी सोचा नहीं होगा दिवाली, ठोली, राम नवमी, प्रिश्न जनमाश्म, शिवरातुरी, आदी अन्य सभी तेवार हर वर्ष अलग अलग दिन आते हैं परंद मकर संक्रांती का तेवार हर वर्ष एक ही दिन आता है, ऐसा कैसा सूर्य का उत्तरायन और दक्षनायन होना क्या होता है और क्या मकर संक्रांती और उत्तरायन दोनों एक ही दिन होते हैं जोतिश शास्त्र के नुसार इस ही दिन यानि मकर संक्रांती के दिन ही सूर्य देव मकर राशी में प्रवीश करते हैं ये राश्या क्या हो जाए? मकर संक्रांती में तिल और गुड की इतनी विशेश्टा क्यों है? प्रश्न कई हैं पर उत्तर यहीं हैं अन्त तक इस वीडियो को देखते रहेगा अद्धी सीवे स्टोरी इस बिगिन एन मापत्स क्रिचरेशु कांतारेशु भाईशु चा कीरतियन पुरुशह किष्चन नावसिदती राखवा नमस्कार दोस्तों रामायन में वालमी की जी लिखते हैं कि जब श्री राम के अनेको प्रयासों के बाद भी रावन का अंत नहीं हो रहा था तब अगस्त मूली में आकर भगवान श्री राम को आधित्य रुदय स्टोतर का पाठ कराया जिसके ही कारण भगवान श्री राम को लंका पर विजय प्राप्त हो इस इस तोत्र की फलशृती में कहा गया है कि विपत्ती के अजम में, कश्ट में, दुरगमार्ग में या फिर भाय में जो भी व्यक्ति भगवान सूर नारायन का तीरदन करता है उसे कभी भी कोई दुख नहीं रहता इनी सूर्यदेव का वेदों में, पुराणों में, उपनिशदों में, रामायन और महाभारत में अनन्य गुणगान किया गया है हमारे रिशियों ने सूर्य और उसके प्रभाव को एक वैज्यानिक दृष्टी से पूनतह समझा है और फिर इन्हें शास्त्रों और ग्रंतों में खुपसूरती से पिरोया है सूर्य सिद्धान इसका एक सटीक उधारण है और जोदिश विज्ञान की सूर्य के प्रभाव के बिना इपना ही नहीं करी जा सकती यत पिंडे तत भ्रहमान अर्थात जिन धात्वों से जिन तत्वों से हमारे शरीर बना हैं वही सभी धात्व वही सभी तत्व संपून भ्रहमान में भी व्यापत है और अब तो मॉडरन साइंस भी इस सत्य को मानता है तो आईए, इसी सत्य को ध्यान में रखते हुए, हम मकर संकरांती के विशय को अधिक गहराई के साथ समझते हैं सबसे पहले समझते हैं संकरांती को संकरांती शब्द संक्रमन से आया है संक्रमन यानी चलना, घूमना, फैलना और अब मकर को समझते हैं मकर का अर्थ है Tropic of Capricorn यानि वो imaginary line जो equator के नीचे या दक्षड या south की ओर होती है अब धर्ती जुकी हुई है करीब 23 डिगरी के कोण पर जब धर्ती इसी कोण पर सूर्य के समीप पहुँचती है तो northern hemisphere के यानि equator के ऊपर की धर्ती पर गर्मी पड़ती है और सूर्य Tropic of Capricorn से Tropic of Cancer की ओर बढ़ना आरम भकरता है जिस दिन सूर्य की किर्णे सीधा मकर रेखा पर पड़ती है उसी दिन से उत्तरायन आरम्भ होता है उत्तर यानि north और अयन यानि गती अर्थात उत्तर की ओर की गती उत्तरायन परन्तु ये मकर संक्रांती नहीं है ये उत्तरायन है जो आरम्भ होता है विंटर सॉलिस्टिस से यानि 22-23 डिसम्बर से पड़ गए ना सोचकों बात कुछ अटपटी सी लग दिन कि मकर संक्रांती और उत्तरायन अलग अलग दिन निश्चिन्त रहिए इस वीडियो में आपको सभी बातों का समाधान मिलेगा और तभी तो वो कथाएं जो हम आपको सुनाएंगे आप आगे और अच्छे से उन्हें समझ पाएंगे मकर का दूसरा अर्थ जानने से पहले आएए समझते हैं राशी क्या होती है अब धर्ती के आसपास 27 नक्षत्र यानि तारों का समूह constellations है ऐसे 27 constellations अलग-अलग shapes में धर्ती के आसपास मौझूद है जब हम इन 27 constellations को 30 degree angle पे divide करते हैं इनके अलग-अलग parts करते हैं तो हमें 12 राशिया मिलती है अब 30 degrees के angle पे ही क्यूँ और 12 राशिया भी क्यूँ इसका एक अलग विज्ञान है जो हम फिर कभी किसी अलग विडियो में करते हैं अब इन राशियों में तारों के समूह का हमारे रिशियों ने अलग-अलग आकरतियों में विभाजन कर नाम रख दिया उन्ही में से एक है वो राशी जिसमें तारों का समूह एक मगर की आकर और यही है मकर राशी और जिस दिन सूर्य इस राशी में एक महीने के लिए भूमने प्रवेश करते हैं उसे कहते हैं मकर संक्रानति इसी दिन तो उत्तरायन भी होता है पर हमने पहले देखा था कि उत्तरायन तो अलग दिन होता है इसका कारण है समय की गणना यानि यदि हम सूर की गती से समय की गणना करें समय को गिनें तो विंटर स्वालिस्टिस से ही उत्तरायन आरंभ होता है परन्तु यदि हम नक्षत्रिय द्रिष्टी से यानि नक्षत्रों या फिर कॉंसलेशन्स की द्रिष्टी से समय को गिने तो उत्तरायन मकर संक्रांती के दिन ही पड़ता है और इजी समय की गणना को नाक्षत्रिय दृष्टी से समय की गणना को ही इंगलिश में साइडेरियल टाइम भी कहते हैं फाइनल अब यहीं एक प्रश्ण और आता है कि अन्य सभी तेवहार तो हर वर्ष अलग अलग दिन मनाय जाते हैं परंतु मकर संक्रांती का तेवहार हर वर्ष एक ही दिन कैसे इसका कारण बस इतना है कि भारतिय पंचांग मूल रूप से चंद्रमा की गटी के अनुसार होते हैं और अभी हमने देखा कि मकर संक्रांती की गणना चंद्रमा की गटी से नहीं की जाते और क्योंकि ये तिम्हार एक बहुत बड़ी खगोली घटना पर यानि एक बहुत बड़ी सेलिस्टिल इवेंट पर और उस इवेंट का हम पर पढ़ने वाले प्रभाव पर आधारित है इसे केवल भारत भर में ही नहीं निपाल, ठाइलिन, कमबोडिय आधी कई सारे और अन्य देशों में भी उतनी ही धूम धाम के साथ मनाया जाता है पर इस घटना का हम पर क्या प्रभाव पढ़ता है आईए समझते हैं कुछ कथाओं के माध्यम से जब भगवान विश्णू और महादेव शिव के स्वरूप भगवान हरिहर यानि अयप्पा के पिताजी को उनके पुत्र के भगवत रूप का भान हुआ तो उन्होंने उनका एक मंदिर बनाने का सोचा अब ये मंदिर कहां बने तब भगवान अयप्पा ने अपने धनुश पर एक तीर साधा और ये कहा कि जहां ये तीर जा धर्ती पर गड़ेगा वहीं ये मंदिर बनेगा वो तीर जहां गिरा आज वही स्थान सब्रिमला के नाम से विख्यात है और ऐसी मानिता है कि भगवान अयप्पा की मुर्ती स्वयम विश्नु अवतार परशुराम ने बनाई थी और उन्होंने ही श्री अयप्पा के पिता से कहा था कि इस मंदिर के द्वार मकर संक्रांती के पावन दिन को ही खोले जाए मकर संक्रांती की एक कथा और प्रसिद्ध है सूर्य देव का विवाह देवी संग्या के साथ हो गया था परंतु देवी संग्या सूर्य देव का तेज सहन नहीं कर पाई वे सूर्य देव को बताय बिना चुपचाप से धर्ती पर आकर के रहने लगी परन्त धर्ती पर आने से पहले उन्होंने अपने शरीर से एक अन्यस्त्री को प्रकट किया जो दिखने में बिल्कुल उनहीं कितर होगी इन अन्यस्त्री का नाम देवी संग्या ने रखा च्छाया तो च्छाय देवी को सूर्य देव के पास छोड़, देवी संग्या धर्ती पर आकर के रहने लगा सूर्य देव को देवी च्छाया और देवी संग्या के बीश्च का अंतर नहीं दिखाओ समय के साथ देवी च्छाया का व्यवार संध्या देवी की संधानों के प्रती भेद भावपूर्ण रहने लगा यम राज जो की संध्या देवी के पुत्र थे उन्होंने इस बाद की जानकारी अपने पिता सूर्य देव को दे सूर्य देव को थोड़ा अचमभा सा लगा कि कोई भी सगी मा अपनी ही संधानों के प्रती भेद भावपूर्ण विवार कैसे कर सकते है और जब उन्होंने इस विशय में देवी चाया से जने वो देवी संध्या समझते थे प्रश्न किये तो देवी चाया ने सारी कहानी सूर्य देव के सामने कहड़ा दे इस कहानी को सन सूर्य देव ने देवी चाया को वहीं छोड़ दिया और देवी संग्या की खोच करते हुए धर्ती पर आये उन्होंने देवी संग्या को पुनहा घर आने के लिए मना दिया परन्तु देवी च्छाया के पुत्र शनी देव सूर्य देव के इस विभार से कुपित हो गए और जब देवी संग्या पुनह अपने ही घर वापिस आई तो उन्होंने संग्या देवी का अपमान कर देव इस कारण सूर्य देव को अत्यंत क्रोध आया परन्तु देवी संग्या के मनाने पर सूर्य देव ने अंत तहप शनी देव को ख्षमा कर दिया और उन्होंने शनी देव को धरती के जीवों के भग्य का कार्यभार सौंब ग्रह बनकर विचरने का आशिरवाद दिया दोस्तों यही शनी देव मकर राशी के भी स्वामी ग्रह है और मकर संक्रांती ही वो दिन है जिस दिन सूर्य देव वर्ष में एक बार अपने पुत्र शनी देव के यहां रहने के लिए आते हैं और जब कोई पिता अपने पुत्र के घर जाकर के रहने के लिए आता है तो पुत्र तो प्रसन्य होगा ही और इसी कारण मकर संक्रांती के दिन सूर्य देव के साथ साथ शनी देव की भी पूजा घरी जाती है और यही कारण है कि तिल जोकी शनी देव का ध्योतक है उसका प्रयोग विशेश रूप से किया जाता है और जब हम गुड को तिल के साथ प्रयोग में लाते हैं तो सूर्य देव के साथ साथ शनी देव की कृपा भी हमें प्राप्चर होती है और इसी कारण मकर संक्रांती भाग्य के उदय का भी दिन है बात के वल इतनी सी है कि हम तिल और गुड खाकर मीठा और मधुर वेवार सभी के साथ करें ताकि हमारा भाग्य भी शनी देव की ही भांती हम पर प्रसन्न रहे और इसी कारण मराठी में एक कहावत है तिल गुड घ्या गोड गोड बोला धन्यवाद